भारत माता की कारकम्य उपस्थित, राजस्थान के आदर्निय मुख्यमंत्री स्रिमान अशोक गहलोजी, मद्द प्रदेश के गवर्णर और आदिवासी समाज के बहुत बड़े नेता, श्री मंगु भाई पतेल, गुजरात के मुख्यमंत्री, श्री भुपेंद्र भाई पतेल, मद्द प्रदेश के मुख्यमंत्री, स्रिमान शिवराशनी जी चौवान, मंत्री परिशत के मेरे सहयोगी, श्री फगन सिंग कुलस्ते जी, स्री अर्जुन मेगभाल जी, विबिन संगधनों के प्रमुख व्यक्तित्व, सांसद गण, विधायक गण, और मेरे पुराने मित्र, आदिवासी समाज की सेवा में, जिन्होंने अपना जीवन समर्पित किया है, ऐसे भाई महज जी, और विशाल संगह में पधारे आये, दूर सुदूर से मानगंध धाम आये हुए, मेरे पैरे आदिवासी भाई और बहनों, मेरे लिए खुशी की बात है, कि मुझे आज फिर एक बार मानगंध की इस पवित्र धर्ती पर आकर के सर जुकाने का उसर मिला है, मुख्यमंत्री के नाते, अशोग जी और हम साथ-साथ काम करते रहें, और अशोग जी हमारी जो मुख्यमंत्रियों की जमात थी, उसमें सबसे सिनियर थे, सबसे सिनियर मुख्यमंत्रियों बे हैं, और अभी भी हम जो मंच में बैटे हैं, उसमें भी अशोग जी सिनियर मुख्यमंत्रियों में से एक है, उनका यहाना, इस कार कम में उपत्र रहना, साथियों आजहादी के अमृत महोसों में हम सभी का मांडगर धाम आना ये हम सब के लिए प्रेरख है हमारे लिए सुख़द है मांडगर धाम जन जातिय वीर विरांगनाओं के तप त्याग तपस्या और देश भक्ति का प्रतिबिम्म है ये राजस्तान गुजरात मंद्प्रदेश और महराश्टर के लोगों की साजी विरासत है परसों यानि 30 अक्तूबर को गोविन गुरुजी की पुन्निति थी थी मैं सभी देश वास्यों की तरप से गोविन गुरुजी को पुनह स्रद्धांजली अर्पित करता हूँ मैं गोविन गुरुजी की तब तफस्या उनके विचारों और आदर्शों को प्रणाम करता हूँ भाई और बेनों गुजरात का मुख्यमंत्री रहते हुए मानगर का जो क्षेत्र गुजरात में पड़ता है मुझे उसकी सेवा का सौभागी मिला था उसी क्षेत्र में गोविन गुरुजी ने अपने जीवन के अंतिम बर्ष भी बिताए थे उनकी उर्जा उनकी सिख्षाएं आज भी इस मिट्टी में महसूस की जा रही है मैं विशेश लुप से हमारे कटारा एक अड़कमल जी का और यहां के समाज का भी आज सर जुका करके नमन करना चाहता हूँ जब मैं पहले आता था ये पूरा बिरान शेत्र था और मैंने अगर किया था वन महसूस के द्वारा आज मुझे इतना संतोस हुआ चाहरों तरब मुझे हर्याली नजर आ रही है आपने पूरे स्रद्धाभाव से वन विकास के लिए जो काम किया है इस खेत्र को जिस प्रकार चे हरा भरा बना दिया है मैं इसके लिए यहां के सभी साथियों का रुदर से आज मैं अभिनंदन करता हूँ साथियों उस खेत्र में जब विकास हुआ जब सडके बनी तो वहां के लोगों का जीवन तो बैतार हुआ ही गोविन गुरु की सिख्षाओं का भी विस्तार हुआ साथियों गोविन गुरु जैसे महान सोतंत्रता सेनानी भारत की परंपराओं के भारत के आदर्शों के प्रतिनिदी थे वो किसी रियासत के राजा नहीं थे लेकिन फिर भी वो लाखो लाखो आदिवासियों के नायक थे अपने जीवन में उन्होंने अपना परिवार खो दिया लेकिन हौसला कभी नहीं खोया उन्होंने हर आदिवासी को हर कमजोर गरीब और भारतवासी को अपना परिवार बनाया गोविन गुरु ने अगर आदिवासी समाज के शोषण के खिलाब अंग्रेजी हुकुमत से संगर्ष का बिगुल्फुका तो साथ ही अपने समाज की बुराईयों के खिलाब भी उन्होंने लड़ाई लड़ी थी वो एक समाज सुधारक भी थे वो एक अध्यात्विक गुरु भी थे वो एक संत भी थे वो एक लोकनेता भी थे उनके जीवन में हमें साहस शौरिय के जितने महान दर्षन होते हैं उतना ही उचा उनका दार्षनिक और बौदिक चिंतन भी था गोविन गुरु का वो चिंतन वो बोद आज भी उनकी धुनी के रूप में मानगर धाम में अखंड रूप से पदिप्त हो रहा है और उनकी संप सभा देखे शब्द भी कितना मार्मिक है संप सभा समाज के हर तपके में संप भाव प्रेदा हो इसलिए उन्होंने संप सभा के आदर्ष आज भी एक जुड़ता प्रेम और भाईचारा की प्रेना दे रहे है उनके भगत अनुवयाई आज भी भारत की आध्धात्मिक्ता को आगे बढ़ा रहे है साथियो 17 नमंबर 1913 को मानगेड में जो नर्संहार हुआ वो अंग्रे जी हकुमत की कुरूरता की प्राकास्टा थी एक और आजादी में निष्ठा रखने वाले भोले भाले आधिवासी भाई भेन तो दूसरी और दुनिया को गुलाम बनाने की सोच मानगर की इस पहड़ी पर अंग्रे जी हकुमत ने डेड़ हजार से जादा युवावों बुजर्गों महिलाओं को घेर करके उन्हें मौत के घाट उतार दिया अब कल्पना कर सकते हैं एक साथ डेड़ हजार से जादा लोगों की जधन्य हत्या करने का पाथ किया गया दुर्भाग्य से आदिवासी समाज के इस संगर्ष और बलिदान को आजादी के बाद लिखे गए इतिहास में जो जगह मिलनी चाहिए थी उन नहीं मिली आजादी के अमरत महोसों में आदेश उस कमी को पूरा कर रहा है आदेश उस दसकों पहले की भूल को सुधार रहा है साथियों भारत का अतीत भारत का इतिहास भारत का वर्तमान और भारत का भविश्य आदिवासी समाज के बिना पूरा नहीं होता हमारी आजादी की लड़ाई का भी पग पग इतिहास का पन्ना पन्ना आदिवासी विर्ता से भरा पड़ा है अठारा सो सत्तावन की क्रांती से भी पहले विदेशी हिकुमत के खिलाब आदिवासी समाजने संगराम का ब्युगल फूका था सत्रा सो सी अप सोची अठारा सो सत्तान से भी पहले सत्रा सो असी में संथाल में तिलका माजी के नेत्रुत में दामिन सत्यागर लड़ा गया था अठारा सो तीस बत्तीस में बुधू भगत के नेत्रुतों में देश लर्का आंदुलन का गवा बना अठारा सो पच्वण में आजादी की यही ज्वाला सिधू काना कांती के रूप में जलूठी इसी तरह भगवान बिर्शा मुंडा ने लाखो आदिवास्यों में क्रांती की ज्वाला प्रज्वलित की वो बहुत कम आयू में चले गए लेकिन उनकी उर्जा उनकी देश भक्ती और उनका होसला ताना भगत आंदुलन जैसी क्रांतियों का आधार बना साथ क्यों गुलामी के शुरूवाती सदियों से लेकर बिश्वी सदि तक आप ऐसा कोई भी कालखन नहीं देखेंगे जब आधिवासी समाज ने स्वाधिन्ता संग्राम की मशाल को थामे न रखाओ आंद्र प्रदेश में अल्नूरी सीता राम राम राजु गारू के नेत्रुतों में आधिवासी समाज ने रंपा क्रांती को एक नई धार दे दी थी और राजस्तान की धर्ती तो उससे भी बहुत पहले ही आधिवासी समाज की देशभक्ती की गवार ही है इसी धर्ती पर हमारे आधिवासी भाई बहन महाराणा प्रताप के साथ उनकी ताकत मन करके खड़े हुए थे साथियों हमा दीवासी समाज के बजिदावों के रनी है हम उनके योगदान के रनी है इस समाज के इसने प्रक्तिस से लेकर पर्याबरन तक संस्कृती से लेकर परंपरव तक भारत के चरित्र को सहजा और संजोया है आज समय है कि देश इस रुण के लिए इस योगदान के लिए आदिवासी समाज की सेवा कर उनका धन्यवाद करे बीटे आठ वर्सों से यही भावना हमारे प्रयासों को उर्जा देती रही है आज से कुछ दिन बाद ही पंदरा नमंबर को भगवान बिर्सा मुंडा की जैन्ती पर देश जन जातिय गवरव दिवस मनाएगा आदिवासी समाज के अतीत और इतिहास को जन जन तक पहुँचाने के लिए आज देश भर में आदिवासी स्वतंतरता सेनानियों को समर्पित विशेश मुझ्यम बनाए जा रहे हैं जिस भगव्य विरासत से हमारी पीडिया बंचित रह रही थी वो अब उनके चिंतन का उनकी सोच का और उनकी प्रेनाव का हिस्सा बनेगी भाईयों बहनों देश में आदिवासी समाज का विस्तार और उसकी भूमी का इतनी बड़ी है कि हमें उसके लिए समर्पित भाव से काम करने की जरूरत है राजस्तान और गुजरात से लेकर पुर्वत्तर और ओडिसा तक विवित्ता से भरे आदिवासी समाज की सेबा के लिए आजदेश स्पस्ट नितियों के साथ काम कर रहा है वनमंदू कल्यार योजना के जरिये अजजन जातिये आबादी को पानी, बिजली, शिक्षा, स्वात और रोजगार के अवसरों से जोड़ा जा रहा है आज देश में वन खेत्र भी बढ़ रहे हैं, वन संपदा भी सुरुचित की जा रही हैं और साथ ही आदिवासी खेत्र डिजिटल इंडिया से भी जूड रहे हैं पारंपारिक कौसल के साथ साथ आदिवासी युवाओं को आतुनिक शिक्षा के भी अवसर मिले इसके लिए एक लव्य आदिवासी विध्याले भी खोले जा रहे हैं यहां इस कायरकम के बाद मैं जामुगोडा जा रहा हूँ जहां गोविन गुरुजी के नाम पर बनी उनिवर्सिटी के भव्य प्रशासनिक केमपस का लोकारपन करूँगा साथियों आज आपके बीच आया हूँ ते एक और बात भी मेरा बताने का मन करता है आपने देखा होगा कल शाम ही मुझे अमदाबाद से उदैपूर ब्रॉडगेज लाइन पर चलने वाली ट्रेन को हरी जंडी दिखाने का आउसर मिला है तीन सो किलोमेटर लंबी इस रेल लाइन का ब्रॉडगेज में बदलना राजस्थान के हमारे भाई और बहनों के लिए भी बहुत महत्वपूर है इस परिवर्तन से राजस्थान के अनेक आदिवासिक शेत्र गुझरात के आदिवासिक शेत्रों से जुड़ जाएंगे इस नई रेल लाइन से राजस्थान के टूरिजम को भी बड़ा लाब होगा यहां के आउद्यों की विकास में भी मदद मिलेगी इससे युवाओं को रोजगार की भी नई संभावना बढ़ेगी साथियो अभी हां मानगर धाम के संप्रण विकास के चर्चा भी हुई है मानगर धाम के भग्य विस्तार की प्रबलिच्छा हम सभी में है इसके लिए राजस्तान, गुझरात, मदब देश और महराश को मिलकर काम करने की आवश्यक्ता है मेरे याद चारों राज्य और सरकारों से आग रहें कि इस दिशा में विस्तुत चर्चा करें एक रोड मेप तयार करें ताकि गोविन गुरुजी का इस बृति स्थल भी पूरे विश्व में अपी पहचान बनाए मुझे विश्वास है मानगर धाम का विकास इस खेत्र को नई पीडी के लिए पिरना का एक जागरत स्थल बनाएगा और मैं ये भी स्वाद दिलाता हूँ क्योंकि कई दिनों से हमारी चर्चा चल रही है जितना जल्दी जितना जादा खेत्र हम निर्धारित करेंगे तो फिर सम मिलकर के और भारत सरकार के नित्रुतों में हम इसको और अधिक विकास कर सकते हैं इसको कोई राष्टियस मारक कह सकता है कोई संकलित विवस्ता कह सकता है नाम तो कोई भी देगेगे लेकिन भारत सरकार और इन चार राज्यों के जनजातिय समाज का सीधा समन्ध है इन चानों राज्यों ने और भारत सरकार ने मिल करके इसको और नहीं उचायों पर ले जाना है उद्धिशा में भारत सरकार पुरी तरह कमिटेड है मैं फिर एक बार आप सबको बहुत बहुत सुप कामणाई दिता हूँ गोविन गुरु के स्री चरणों मैं प्रणाम करता हूँ उनकी धुनी से मिली हुई प्रेणा से आधिवासी समाज के कल्यान का संकल्प ले करके हम सभी निकले यही मेरी आप सबसे प्रासना है बहुत ब जन्यवाद